अहलो एक तक हमारा टौपिक यह पाप डा्ट 10 का खेलकूद में परशिक्षिक्शन बिछ मुपकूद है जिसका सिर्ओंसेद में उसीचिकी तो इस वार्मिंगा अप आप है शरीर को गरमाना को भार्मंगansa की जहीं facto मतलब बनाना की एक शृंक़ाब खेलकूज में प्रशिक्शन और डॉपिंग है जिसका नाम वार्मिंग ऑप जानेंगी स्पर्कार कभी प्रशिक्शन बीहानौ फिर सकते हैं फेसे एक शुर्व क्षयंगुश्श जी साते हुर्मिंग औरů तो यह होते हैं पिश्ट खेल या क्रिया में शामिल होती हैं यदि उचित रूप से वार्मिक किया जाता है तो मांस पेसियां पुशलता पूर्वत अनुक्रिया करने के लिए तयार हो जाती है प्रशिक्षन या असपरदा से पूर्व दोड़ने जोगिंग तता कुछ खाली हाथ प्योयाम क करने के द्वारा मांस पेसियां दर्म हो जाती है इसी को वार्मिंग अप कहते हैं शारिजिक शिक्षा के जादता विद्वानों का मानना है कि प्रशिक्षन या खेल से पहले वार्मिंग अप अनेक प्रकारस प्योगिया है लेकिन अनुचित या अत्तितिक वार्मिंग केवल उर्जा का अपवे है यानि की वेस्ट ऑफ एनर्जी है इसलिए वार्मिंग अपकेवल उस किरिया के अनुसार ही होनी चाहिए जो किरिया हमें करने हैं शरीर को बिना करमाए प्रशिक्ष्ण अप्रत्योगिता में भाग लेने से खिलाडी के प्रदर्शन पर निगेट अर्शिक्ष्ण पर्दर्शन पर्ता थे वार्मिंग अपके प्रकार हैं दो प्रकार की वार्मिंग अप होती है सक्रिय गर्माना और निश्क्रिय गर्माना सक्रिय गर्माना के भी दो हैं सामान्य गर्माना और विशिष्ट गर्माना तो सामान्य गर्माना जो है सामान्य वार्मिंग अप किसे कहते हैं यह है वार्मिंग अप लगबग सभी प्रकार के खेलों और प्रशिक्षियों से पहले की जाती है यह वार्मिंग अप समन्वय करने वाली योगता यानि कि कोर्डिनेटिव एबिलिटीज में मांस पेसियों यह जोडों की लचक को बढ़ाने के लिए की जाती है इससे मांस पेसियों जो हैं अर्द तनाव की स्थिती में आ जाती है और यह समन्वय वार्मिंग अप में आता है जॉगिंग, रनिंग, जंपिंग, हिचाव वाले व्यायाम, कैलिस्थैनिक्स और कुछ समान्य व्यायाम के द्वार्मिंग अप किया जा सकता है विशिष्ट वार्मिंग अप विशिष्ट वार्मिंग अप में उपकरणों की साहयता से कुछ विशेष व्यायाम की जाते हैं यह विशेश व्यायाम की जाने वाली किरिया से सीधे तोर पर संबंदित होते हैं विशेश्ट वार्मिंग अप सामने वार्मिंग अप के तुरंत बाद की जाती है विशेश्ट वार्मिंग अप प्रते किरिया में भिन होती है और इस वार्मिन अपमे खेल में किये जाने वाले विविन कोशनों का अभ्यास किया जाता है और उन पर ध्यान दिया जाता है जैसे कि बैड्मिन्टन खेल से पहले बाजमों और टांगों के वियायाम के साथ कमर को गुमाने वाले वियायाम किये जाते हैं इसी प्रकार क्रिकिट खिलाडी मैच शुरू होने से पहले catch पकड़ने और फिल्डिंग इत्यादी का अभ्यास करते हैं तो गर्मानी की जो विदिया है सामानिया गर्माना जो है उसमें जो गर्मानी की विदिया है जोगिंग खिलाडी को सबसे पहले अपनी शारीलिक शंता के नुसा धीमी गती से दोड़ लगाकर शरीर को गर्माना चाहिए और शरीर के तापमान में बढ़ातरी के लिए उसे लगव पांस से दस मिनट तक जोगी करनी चाहिए और जैसे जैसे उसका अभ्यास बढ़ता रहे उसे जोगिंग के अवदी भी बढ़ा देनी चाहिए साधारण वायाम में जोगिंग के बाद खिलाडी को गर्दन, कंदे, कमर, हिप, कलाई, गुटनों तथा टकनों के वायाम करने चाहिए स्ट्राइडिंग में शरीर को गर्माने की अवदी थावकों के लिए लाबदायक होती है इस विदी में खिलाडी को लंबे-लंबे डग भरते हुए पूरी गती से लगों 50 मीटर की दूरी तक दोड़ना चाहिए और कुछ समय विश्राम के बाद यही किरिया चार से छे बार बार दोरानी चाहिए खिचाव वाले वायाम में स्ट्राइडिंग के परश्चाज शरीर के विभी नंगों में खिचाव संबनी वायाम करने चाहिए निश्क्रिया गर्माना निश्क्रिया गर्माना एक पुरानी विदी है जिसका प्रयोग मास्पेशियों को रिलेक्स करने के लिए किया जाता है गरम पानी से स्नान करने से शरीर का तापमान बढ़ जाता है जिससे हमारे शरीर संचार बढ़ता है और मास्पेशियों जो है अजाती है और सुचार रूप से कार्य करने लगती है मास पेसियों की साधारन चती में भी मालिस लाब दायक होती है इसलिए आजकर लगभग हर खेल की टीमों में मालिस करने वाले विसे सब्यों को निक्त किया जाता है गरम पे पदार्थो द्वारा खेल प्रतियों किता से गरम पदा जैसे चाय कोफी पीकर भी शरीर को गरमाया जा सकता है पर इस विधी का कोई वैज्ञानिक विरिक्षन के आधार पर खंड़ा नोचुका है यह इतनी प्रचलित नहीं है तो अब हम जानेंगे वार्मिंग अप का महत्व क्या है तो वार्मिंग अप से जैसे कि अब हमने चल्चा किए शरीर का तापमान बढ़ जाता है इससे मास्पेसियां अर्दितनाव की स्थिती में आने के कारण लचीली हो जाती है और अगर हम वार्मिंग अप के बिना खेल शुरू कर देते हैं तो हमारे मास्पेसियों के रेशे फट सकते हैं इसलिए वार्मिं मास्पेसियों के फटने और चोटो का खत्रा कम हो जाता है तो इससे स्पष्ट होता है कि वार्मिंग अप से मास्पेसियों की लचीले पन में वी व्रदी होती है शक्ति सहनशम्ता में व्रदी वार्मिंग अप द्वारा रक्त कोशिकाएं फैल जाती है जिससे मास्पेसिय के कारण शरीर में बहुत अधिक उर्जा उत्पन होती है और इस बड़ी उव्य उर्जा के स्तर के कारण खेल प्रदर्शन में सुधार होता है अक्सीजन के स्थाना अंतरण में व्रधी वार्मिनप के द्वारा रखत वाईकाएं फैल जाती है जिससे रखत का बहाव बढ़ बढ़ जाता है और इस बड़े वेरत बाव के कारण अक्सीजन की आपूर्ती भी बढ़ जाती है और जिससे हिर्दय पर कम दबाव पढ़ता है और अक्सीजन का स्थाना अंतर्ण सुचाव रूप से होता है मास पेसिये ताल मेल में व्रदी वार्मिंग अप के द्वारा मास मास पेसियों के विभिन समोह में आपसी ताल मेल बढ़ जाता है और जिससे खेल का प्रदर्शन जो है उच्च तमस्तर पर पहुंच जाता है और गती वीडियों में भी आकर्शन आ जाता है इसके अलावा है तंत्री का आवेगों की गती में सुधार वार्मिंग अप संकुचन जो है तेजी से होता है नियमित रूप से होता है जिस्ते की मास पेसियों की चिट्वाहट कम हो जाती है तो यह था आपका वार्मिंग का प्रकार वार्मिंग के भारे में और उसका महत्म आई होप आपको समझ में आ गया हुआ धिन्यवाद बच्चों